फ्रेंट्स आज के वीडियो में मैं एक ऐसा फर्टिलाइजर शेयर करूँगी जो प्लांट में ना केवल ग्रोथ करेगा बलकि बहुत अच्छी मात्रा में फूल लाएगा चाहे वो गुलाब का पौधा हो, अपराजिता हो, गुड़हल हो या मोगरा हो सभी फूलों वाले पौधों के लिए बहुत ही फायदे मंद फर्टिलाइजर है, बहुत आसानी से तैयार हो जाता है, बिल्कुल फ्री का फर्टिलाइजर है, दो चीजों को मिला कर मैंने ये फर्टिलाइजर बनाया है, यदि इस फर्टिलाइजर की फायदे की बारे में बा रहे हैं तो प्लांट को जरूरी पोशकततो फर्टिलाइजर के रूप में देने होते हैं क्योंकि हम छोटे-छोटे पॉर्ट में यह प्लांट से लगाये होते हैं तो मिट्टी में इतने पोशकतत तो नहीं होते हैं कि परियापत मात्रा में प्लांट ग्रोथ कर सके और फूल से रहेगा और सोयल उपजाओ बनी रहेगी पौदे बहुत तेजी से नई ग्रोध करेंगे मोगरा प्लांट जो कि अभी ग्रोध कर रहा है और उसमें जल्दी से कलिया बने इसके लिए आप यह फर्टिलाइजर डाले प्लांट बहुत जल्दी फूल देना शुरू कर देगा और इसमें लगातार फ्लॉरिंग होती रहेगी फर्टिलाइजर डालने के पहले इस बात का द्यान रखें प्लांट में किसी तरह के सुखे हुए फूल हो उनको आप हटा दें थोड़ी थोड़ी सी आप ट्रिमिंग कर सकते हैं खराब टेहनिया हैं उनको भी काट सकते हैं इससे जड़ों में हवा पहुंच सके और जड़ें अच्छे से बिकास कर सकें यदि प्लांट बहुत ज्यादा पुराना है या बढ़ा हो चुका है और छोटे पॉट में लगा है तो उसको अभी इस समय आप रिपॉर्ट भी कर सकते हैं चाहे वो गुलाब का प्लांट हो गुड़ल हो मोगरा हो या कोई दूसरे प्लांट हो सभी की रिपॉर्टिंग आप कर सकते हैं क्योंकि यदि आप छोटे पॉट में बड़ा प्लांट लगाते हैं तो इस पेस की कमी की वज़य से रूट बॉंड की समस्या हो जाती हो प्लांट की ग्रोथ रुख जाती है सिर्फ फर्टिलाजरी नहीं हमें छोटी-छोटी सी इन बातों पर ध्यान देना होता है जो की प्लांट की ग्रोथ के लिए और उसमें फूल फर लाने के लिए बहुत जरूरी है पॉधे में आप इस तरह से स्वैल में वाटरिंग करें कि उसमें ना ज्यादा पानी मात्रा हो और ना ही बहुत कम हो पानी भरा हुआ नहीं रहना चाहिए मिट्टी में मौशर बना रहना चाहिए जिससे की पौधे को जरूरी पानी मिल सके पौधों में अच्छे फूल लाने के लिए आपको इन्हें परियाप्त धूप देनी होगी गुलाब हैं गुड़ल हैं मोग चाहिए मात्रा में और छोटी साइज के आएंगी इस बात का आपको ध्यान रखना है फर्टिलाइजर बनाने के लिए आपको ज़रूरत होगी उसके साथी एक और मैं फर्टिलाइजर बताऊंगी उसको भी आपको प्लांट में अपने डालना है तो पहला लिकुड फर्ट एक मुठी आपको प्याच के चिलके ले लेना है पोतेशियम से भरफूर हैं इसके साथ इसमें में गोल्स एप मेंड़ियं के लिए बहुत जरूरी है इसके साथ इसमें प्लांट की इमनिटी को बूस्ट करता है और प्लांट में कलीयां बनाने में मदद करता है जड़ों क के लिए रखना है एक दिन बाद आपको कुछ इस तरह से फर्टिलाइजर मिलेगा इसको आपको अच्छी तरह से मिक्स करके छान लेना है तो मैं से छानूंगी तो बहुत ही पावरफुल फर्टिलाइजर है और बहुत असानी से घर में उपलब्द चीजों से यह बन जाता ह है सभी प्लांट के लिए यूजफुल है आप सभी प्लांट पर इसका यूज़ कर सकते हैं तो इस फर्टिलाइजर को आप अपने प्लांट की सोयल में पॉट की साइस के हसाब से डालना है जो दूसरा फर्टिलाइजर है वो फर्टिलाइजर बर्मी कंपोस्ट है सभी प् आप देखेंगे आपका प्लांट पूरी गर्मियों फूल देगा और उसमें लगातार ग्रोथ भी होती रहेगी थैंक यू